नमस्कार दोस्तों, मैं Rohan Sharma हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? मेडिकल एस्ट्रोलॉजी जिसके बारे में हमने पहले भी चर्चा करी थी, अगर आपने मेरे वीडियोस नहीं देखे हो तो प्लीज जाके देखिएगा जरूर। मेडिकल एस्ट्रोलॉजी को आगे लेके चल रहे हैं और यहीं पर आज हम बात करने वाले हैं डायबिटीज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, शुगर एक ऐसी बीमारी है जो कि नहीं, हर इंसान चाहता है कि उसे शुगर ना हो, और अगर किसी को शुगर हो जाती है तो वो टोटली टोटली मेडिसिन पे डिपेंड हो जाता है और शुगर के कारण शरीर में और बहुत सारी बीमारियां आ जाती है। और अगर कोई एक मेजर बीमारी भी होती है तो उसमें सबसे पहले देखा जाता है कि शुगर है या नहीं है। शुगर अगर होती है तो ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा अलग हो जाता है। इवन तो अगर आज मैं भी किसी छोटी सी बीमारी का इलाज कराने के लिए जाता हूं तो वहां पर डॉक्टर सबसे पहले प्रिस्क्रिप्शन लिखने से पहले मुझसे यही पूछता है कि मुझे कहीं शुगर तो नहीं है या किसी को कोई शुगर तो नहीं है। तो शुगर एक बहुत ज़्यादा बड़ी बीमारी, डायबिटीज़ एक बहुत बड़ी बीमारी है यहाँ पर, और डायबिटीज़ बहुत आसानी से सही भी नहीं होती है। हमें प्रॉपर प्रॉपर प्रिकॉशंस लेके चलना होता है डायबिटीज़ के लिए। तो आज हम बात करने वाले हैं इसी वीडियो में Kundli के माध्यम से डायबिटीज़ के क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं और कैसे हम ग्रहों की मदद से डायबिटीज़ को कंट्रोल में कर सकते हैं, या कैसे हम पता लगा सकते हैं कि मुझे डायबिटीज़ होने वाला है, इस टाइम से इस टाइम के बीच में डायबिटीज़ होने वाला है और यहाँ पर मुझे अपना पूरा ध्यान रखना है। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं डायबिटीज़ के बारे में। आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बीमारी से अपने आप को बचा पाएं। दोस्तों, डायबिटीज़ के मुख्य लक्षण क्या हैं? आखिर डायबिटीज़ क्यों होता है? Kundli में ऐसे कौन से योग बनते हैं जिनके कारण डायबिटीज़ होता है, और क्या वास्तव में ग्रहों का कोई योग होता है डायबिटीज़ के बनने के लिए? तो जी हाँ दोस्तों, डायबिटीज़ के लिए ग्रहों का रोल बहुत ज्यादा होता है। ग्रहों का रोल, ब्लड शुगर, ब्लड में शुगर ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाने से डायबिटीज होता है, और इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण ग्रह जो है वो है यहां पर गुरु बृहस्पति। गुरुदेव गुरु बृहस्पति जो हैं वो डायबिटीज को आपके जीवन में लाने में सबसे पहले नंबर पे रोल प्ले करते हैं। गुरु के बाद यहां पर चंद्रमा बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। चंद्रमा के साथ ही साथ हम शुक्र को यहां पर जरूर नोट करेंगे, क्योंकि शुक्र यहां पर ब्लड जो यूरिन के जरिए जो है वो शुगर बाहर थ्रो करता है, तो इसीलिए शुक्र को हमें काउंट करना यहां पर बहुत ज्यादा जरूरी है। इसी के साथ दो महत्वपूर्ण ग्रह जो भी यहां पर योग बना देते हैं, युतियां बना देते हैं, इसमें मैं काउंट करूंगा शनि को और Rahu को।
जी हाँ दोस्तों, शनि को, Rahu को बिना काउंट किए डायबिटीज की पूरी कैलकुलेशन करना गलत है। तो गुरु, शनि, Rahu, चंद्रमा और शुक्र, ये जो ग्रह हैं ये यहाँ पर डायबिटीज के लिए बहुत ज़्यादा स्वाभाविक रूप से कैलकुलेशन में इंक्लूड किए जाते हैं। और बहुत स्लाइटली रोल अगर मैं यहाँ पर किसी का लूंगा तो वो मैं यहाँ पर लूंगा मार्स का, मंगल का। आई होप दोस्तों आप मेरी बात समझ रहे होंगे। तो ये वो जो ग्रह हैं जो मेजर रोल प्ले करते हैं डायबिटीज में। ऐसी कौन सी राशियां हैं जिनमें डायबिटीज होना लिटिल बिट स्वाभाविक सा होता है कि इनमें होके ही रहेगी। तो ये सबसे पहले बात करते हैं राशियों की। तो जो भी राशियां, जो जलीय राशियां हैं, स्पेशली कर्क राशि, वृश्चिक राशि, कर्क राशि, वृश्चिक राशि, इसमें यहां पर डायबिटीज के सिम्टम सबसे ज्यादा मिलेंगे आपको। और साथ ही साथ मीन राशि, तो कर्क राशि, वृश्चिक राशि, मीन राशि और दो राशियां जो कि शुक्र की है, वृषभ राशि और तुला राशि। इन जातकों में आपको डायबिटीज के लक्षण कहीं ना कहीं मिल जाएंगे, इसके चांसेस जरूरी बनते हैं। अब क्या योग बनते हैं, क्या युति बनती है, क्या दशाएं, क्या महादशाएं होती है जब डायबिटीज चरम पर आ जाती है, डायबिटीज के लक्षण आपके अंदर आ जाते हैं। ऐसे कौन से सिम्टम्स हैं ये मैं आपको अभी बताने वाला हूं। जब भी आप देखिएगा गुरु, देवगुरु बृहस्पति की पोजीशन 6, 8 या 12 में होगी, 6, 8 या 12 में खराब पोजीशन होगी, दुर्बल स्थिति होगी, खराब राशि होगी, खराब पोजीशन होगी, तो यहां पर डायबिटीज होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। 6, 8 और 12 में गुरु की स्थिति डायबिटीज को दे देती है। इसी के साथ शनि अगर यहां पर कर्क राशि में है, ध्यान रखिएगा, शनि अगर यहां पर कर्क राशि में है या फिर शनि और चंद्रमा का विष योग बन रहा है तो यहां पर डायबिटीज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और स्पेशली विष योग अगर 6, 8 और 12 में बढ़ रहा है तो यहां पर डायबिटीज के चांसेस बढ़ जाते हैं। जब भी गुरु की स्थिति पांचवें और नौवें घर में खराब होती है तो वो यहां पर मोटापा दे देता है। जब भी गुरु की स्थिति पांचवें और नौवें घर में खराब होती है तो वो मोटापा दे देता है और इसी कारण से ये एक लक्षण बनता है डायबिटीज का। यहां पर अगर Rahu का सहयोग मिल जाए तो यहां पर डायबिटीज जो है वो स्वाभाविक हो जाती है, कहीं ना कहीं जरूरी हो जाता है कि यहां पर डायबिटीज होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे। साथ ही साथ अब आप यहां पर देखिएगा कि 1, 5 और 9 यहां पर बहुत रोल प्ले करते हैं Rahu के साथ गुरु के कंजक्शन का। 1, 5 और रो में, 1, 5 और 9 में अगर Rahu के साथ गुरु का कंजक्शन हो जाए या फिर लग्नेश का अष्टमेश से कोई संबंध हो जाए तो यहां पर डायबिटीज होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं।
शुक्र की स्थिति अगर 6, 8 और 12 में खराब हो जाए और गुरु के साथ कंजक्शन बन जाए तो भी यहाँ पर डायबिटीज के लक्षण आपको जरूर देखने को मिलेंगे अपनी कुंडली में। तो अगर आप भी अपनी कुंडली में डायबिटीज देखना चाहते हैं तो इन तरीकों से आप देख सकते हैं। ये बहुत ही कॉमन मेथड्स है जहां पर डायबिटीज हो जाती है और इनमें नेचुरली यहां पर डायबिटीज होने के चांसेस बनते हैं। कुछ लोगों की कुंडली में कुछ एक्सेप्शन केसेस भी होते हैं, वो सम सर्टेन केसेस ही हो पाते हैं। अगर आपकी गुरु की महादशा चल रही है और गुरु की महादशा में गुरु आपका कुंडली में खराब बैठा हुआ है और अभी गोचर में शनि की पोजीशन खराब है और यहाँ पर गुरु और शनि का कंजक्शन बन रहा है तो भी यहाँ पर डायबिटीज आपकी होने के चांसेस बन सकते हैं। इसी कारण से आज की डेट में डायबिटीज के लिए कोई स्पेसिफिक आयु निर्धारित नहीं है कि इतनी आयु के बाद ही डायबिटीज होगी, उससे पहले नहीं हो सकती। आज के समय में डायबिटीज आपको कभी भी हो सकती है। इसीलिए दोस्तों आपको अपने खाने का पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए, प्रॉपर डाइट लेना चाहिए, प्रॉपर नींद निकालनी चाहिए और प्रॉपर आपको एक्सरसाइज करनी ही चाहिए ताकि आप अपने शरीर को कंट्रोल कर सकें और अननेसेसरी बीमारियों से अपने आप को बचा सकें। अब ऐसे क्या उपाय किए जाएं जिससे कि आप डायबिटीज से अपने आप को बचा पाएं? दोस्तों उपाय में सबसे पहला उपाय, क्योंकि गुरु को हमने सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बताया है यहाँ पर डायबिटीज़ को होने में, तो हमें पता है कि हमें गुरु की स्थिति कुंडली में चेक करनी है और उसी के अकॉर्डिंग गुरु को हमें मजबूत करना है। जी हाँ दोस्तों, तो गुरु को मजबूत करने के लिए हम क्या करेंगे? सबसे पहले विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करेंगे। गुरु को मजबूत करने के लिए हम विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करेंगे। इसी के साथ साथ हम और क्या कर सकते हैं, गुरु के मंत्र, गुरु के बीज मंत्र का हम उच्चारण कर सकते हैं। क्या है गुरु का बीज मंत्र? ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः। ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः। इस मंत्र का हम उच्चारण करें, इस मंत्र का 108 बार जाप करें और एक रेगुलर रूटीन बनाकर अगर हम जाप करते हैं तो हमें इसके अच्छे परिणाम देखने को जरूर मिलेंगे। स्पेशली गुरुवार के दिन अगर हम फास्ट कर पाएं, व्रत रख पाएं, तो ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। इसी के साथ साथ अगर हम गुरुवार के दिन किसी को भोजन करा पाएं, किसी ब्राह्मण को भोजन करा पाएं, तो भी हमें काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता है। और इसी के साथ अगर हम पीले वस्त्र का दान करें, पीली चीज़ों का दान करें, तो भी हमारे गुरु को प्रबल होने में सहायता मिलती है। आपकी कुंडली में गुरु की पोजीशन क्या है और उसके हिसाब से कौन सा उपाय आपके लिए ज़रूरी रहेगा, ये एक महत्वपूर्ण बात है जो कि कुंडली देखने के बाद ही कैलकुलेशन में की जा सकती है। इसके अलावा आपको खाने का विशेष ध्यान रखना चाहिए, हरी सब्जियों का प्रयोग ज़्यादा करना चाहिए और साथ ही साथ शनि के कुछ उपाय भी आप अगर इसमें यूज़ में ले लें, काम में ले लें, तो भी आपकी यहाँ पर डायबिटीज़ जो है वो कहीं ना कहीं बची बच सकती है। कहीं ना कहीं अच्छे लेवल पे आप अपने आप को केयर कर सकते हैं, क्योर कर सकते हैं, डायबिटीज़ से बचा सकते हैं। गाय को चारा डालना एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण काम है। अगर आपको डायबिटीज़ है, अगर आप रेगुलर गाय को चारा डालें, इससे आपको बहुत ज़्यादा हद तक देखिएगा मदद मिलेगी और काफ़ी हद तक जो है आपका काम जो है वो आसानी से बन जाएगा। आपको डायबिटीज़ ज़्यादा परेशान नहीं करेगी। और अगर आपकी एज बढ़ती जा रही है तो मैं आपको बोलूँगा कि आप जल्दी से जल्दी उपाय करें ताकि आपको जल्दी से जल्दी राहत मिले। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ डायबिटीज़ की जो जानकारी मैंने आपको दी है ये आपको अच्छी लगी होगी और इस जानकारी के माध्यम से आप अपने आप को डायबिटीज़ से बचाने में ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे, ज़्यादा सफलता प्राप्त करेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो जो मैंने पेश किया आपके सामने आपको अच्छा लगेगा और साथ ही साथ वीडियो में जानकारी दी है इससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, भूलिएगा मत, लाइक ज़रूर करें वीडियो को और मुझे और ज़्यादा सहयोग दें ताकि मैं और ज़्यादा आगे अच्छे वीडियो आपको दे पाऊँ। इसी के अलावा दोस्तों अगर आप और भी कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी Kundli का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, आप मुझसे किसी चीज़ पर डिस्कस करना चाहते हैं, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, मुझे यूट्यूब पे मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।